मुरादाबाद के सिविल लाइनसी यूरो किट्स प्ले स्कूल में साथ बनाया गया इस दोरान बच्चों को विभिन पितियोगताओं के माध्यम से संदेश देने का प्रयास किया गया साथ ही बच्चों को गुड टच बैड टच के बारे में भी जानकारी दी गई मुरादाबाद के सिविल लाइनस इस्थित यूरो किट्स प्ले स्कूल में आज अंतराश्ट्रे साक्षरता दिवस आयोज़त के आगया जिसके अंतरगस सुरक्षा के माध्यम से साक्षरता की विभिन गतिवेधिया कराई गई जिसके माध्यम से नन्ने मुन्नो को गुड टच बैट टच आत्मत जागरूपता सडक सुरक्षा अंजान लोगों से खत्रा विद्यत उपकरणों एवं नुकेली वस्तों से खत्रा खत्रे में होने पर सुरक्षत इस्थान कैसे ढूंडे आधी बातों पर जागरूप किया बाल मनोवेग्यानेक एवं करियर काउंसलर मेगा गुपता ने बच्चों को कहानी के माध्यम से गुड टच बैट टच का मतलब समझाया साथियों ने अंजान लोगों से बचने के तरीके भी बताए हमेशा रहा हम रखो जैसा हमारा कॉस्ट्यूम होता है वैसा उतना एरिया जो है हमारा उतना एरिया जो है हमारा उसको हम छुपा के रखते हैं उसे हम बच्चा के रखते हैं विडों ले टीपल टब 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 क्या बोला मैं आंजी क्या बोला क्या बोला क्या बोला क्या ब जब हम पॉस्क्यू पहने हैं, तो हमारे को ये पार्ट स्ट्रेंजर से बचा के लगता है। जाते हैं, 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 जाते है टु ऐनको ड्रेस अद्रेस कर सकते है इस अफसर पर सेंटर हेट दिपांशिय अगरवाल ने सभी बच्चों को अपने माता पिता से कुछ भी ना च्पाने का अग्रह किया साथे उन्होंने नन्ने मुन्हों को समझाया कि हमें किसी भी अंजान व्यक्ती से कोई भी खाने की वस्तू, खिलोने या कोई भी उपहाड नहीं लेना चाहिए उन्होंने शिक्षित समाज समर्द समाज होने की कामना की, साथी सभी को विश्व साक्षरता दिवस की, पधाई दी वसभी से शिक्षा के प्रती जागरूकता लाने का संदेश दिया Today in Eurokits Muradabad, we are celebrating International Literacy Day. This day is observed on 7th of September to spread the awareness of the importance of literacy in individual societies and communities. So, if we are literate, if we are educated, then we can educate the other people also because this is very important. With literacy and knowledge, you can remove the darkness of the mind and enlighten it for the better future. On this day, we are celebrating this day through literacy, through safety. And in this point, we are focusing on good touch and bad touch. For this good touch and bad touch, we have invited Mrs. Megha Gupta, and she is a career counselor. She came to deliver the session on good touch and bad touch, which is very, very important in our lives. And kids must know what are the rules of touching. Basically, the main aim of doing this activity, this activity of good touch and bad touch is that kids should know about what is going in our surroundings. What is going on in our surroundings and what is going on in our surroundings. And in all these things, kids should know that they should be safe. They should build a habit of reading. Reading is very, very important. So, I would like to request every parent to include this reading in the child's life. And with these small activities, they are able to know about the importance of literacy in our lives.